गौतम बुद्ध को कैसे मिली ग्यान? राजा के यहां बुद्ध का जन्म हुआ. पिता ने जोतिशियों को बुला कर भविश्य पूछा. उन्होंने कहा, या तो यह समराठ होगा और या तो यह साधू होगा. एक तरह से देखा जाए तो सच्चा समराठ भीतर से साधू ही हो कोई उपाय बताए, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि राजा का पुत्र राजा ही बने. जोतिशियों ने कहा कि इसका लालन पालन वह पूरा जीवन बड़ी सावधानी में बिताना होगा. अर्थात आपका पुत्र सिधार्थ कभी किसी बुढ़े व्यक्ति को न देखे, कभी कि जब तक ऐसा होगा तब तक वे राजा ही बने रहेंगे, अगर ऐसा नहीं हुआ तो वे साधू बन जाएंगे. राजा शुद्धोधन ने अपने पुत्र सिधार्थ के लिए बढ़िया से बढ़िया, बड़े-बड़े महल, अच्छे से अच्छा भोजन, दास-दासियां और खाने-पीने के सामान, आदिवस्तूओं के धेर लगा दिये, पिता ने पुत्र को सुख सुविधाओं में इतना उलजा दिया कि उसे बाहर का संसार याद ही नहीं आया. शुद्धोधन ने समझ लिया कि अब इतने सुखों के आगे साधू बनने का प्रश्न ही उपस् के, क्योंकि वे अपने पुत्र को खोना नहीं चाहते थे, सिध्धार्थ का जीवन एश्वर्य और सुख सुविधाओं में बीत रहा था. उनके जवान होने पर एक सुन्दर कन्या, यशोधरा से उनका विवाह हो गया, विवाह हो जाने पर शुद्धोधन की आधी चिन्त मिठ गई, अब तो शादी हो गई, अब कहा जाएगा, अब तो मेरा पुत्र बंधन में बद गया है. अब उसके कहीं जाने का सवाल ही नहीं उठता, एक वर्ष बाद बेटे का भी जन्म हो गया, उसका नाम राहुल रखा गया. अब राजा शुद्धोधन को बिलकुल पक का विश्वास हो गया कि अब यह कहीं नहीं जा सकता. एक दिन सिध्धार्थ ने कहा कि पिताजी आज तक मैंने कभी अपनी राजधानी नहीं देखी, आपकी आग्या हो तो आज देखाऊं राजा ने कहा, हाँ हाँ, अवश्य जाओ, अपना शेहर देख कर आओ. एक सारठ के लिए राजधानी के प्रमुक मार्ग खूब सजाए गए थे, पर घूमते घूमते सिध्धार्थ ने थोड़ा उलटा मार्ग ले लिया, वे उस मार्ग से गुजरने लगे, जहां पर तैयारी नहीं थी और आज उनको बहुत आश्चर्य हुआ, जब पहली बार उन्होंन सिध्धार्थ को एक जटका लगा, और सारथी से उन्होंने पूछा, क्या एक दिन मैं भी बुढ़ा हो जाऊंगा? सारथी ने कहा, हां राजकुमार, हर व्यक्ती के जीवन में तीन अवस्थाएं आती हैं, बचपन, जवानी और बुढ़ापा, एक दिन तुम भी पे की अवस्था में जाओगे, हे राजकुमार, ये संसार का नियम है, चाहे गरीब हो या अमीर, सबका शरीर, शिथिल, अर्थात, बुढ़ा होता है, राजकुमार सोच में पड़ गया, सारथी ने रत को आगे बढ़ाया, तो कुछ दूरी पर एक बीमार व्यक्ती मिला, जो रोगों से घिरा हुआ था, उस पीडित व्यक्ती को देखकर राजकुमार का मन बहुत ही दूहखी हुआ, राजकुमार ने पूछा, इसको क्या हुआ है, सारथी ने कहा, यह व्यक्ती बीमार है, इसलिए यह कराह रहा है, इस संसार में दूहख और सुख दोनों है, ये बड़ा बलवान होता है, ये सारी बातें कर्मों पर निर्भर करती हैं, चाहे राजा हो या रंक, सुख दुहक सब पर आते हैं, अगर शरीर में कोई रोग आना है, तो वह आएगा, ये सब सुनकर राजकुमार सोच में पढ़ गया, सारथी ने रत को कुछ आगे बढ़ाय तो सामने से चार कंधों के ऊपर एक अरथी को जाते हुए देखा, राजकुमार ने ऐसा पहली बार देखा था, उसने सारथी से पूछा, ये क्या है, ये आदमी मर गया है, ये मुर्दा है, जो व्यक्ति मर जाता है, उसको बांध कर शमशान भूमी में ले जाते हैं, फिर तो इसका मतलब ये हुआ कि ठीक इसी तरह से एक दिन मुझे भी मरना होगा, मेरी देह भी मुर्दा होगी और मुझको भी चार कंधों पर उठा कर ले जाया जाएगा, मुझको भी ऐसे ही रस्यों से बांधा जाएगा, मेरे भी आगे पीछे घर के सदस्य रोएंगे, तड पेंगे और जिस संसार को मैंने इकठा किया है, वह सारा का सारा मुझसे छूट जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि क्या एक दिन मैं भी मर जाओंगा, क्या एक दिन यशोधरा भी मर जाएगी, क्या एक दिन मेरा राहुल भी मर जाएगा, सारत ही ने कहा, हाँ, राज कुमा एक दिन मैं भी मरूंगा, आप भी मरेंगे, यशोधरा भी मरेंगी और राहुल भी मरेगा, क्योंकि यह सब मरने के लिए ही पैदा होते हैं। फिर और कुछ पाने की इच्छा न हो। सिध्धार्थ वैराग्य के शिखर तक पहुँच चुके थे। बस उसी रात को उन्होंने घर छोड़ दिया। सारथी से कहा की नगर की सीमा से दूर ले चलो। नगर के बाहर पहुँच कर सारथी को लोटा दिया। फिर कई दिनों त